skincare को लेकर अभी आप मेरी इसकिन देख रहे हैं अभी मेरी पहले मेरी इसकिन बहुत ज़्यादा धबो से भरी हुई थी बहुत ज़्यादा डार्क थी अनीवन इसकिन टोन थी डार्क सरकल भी थे लेकिन बढ़ रही रिंकल साना स्टार्ट हों गया है तो जी गिर रही है और के बाद वो रिजल्ट आप देखेंगे इस तरीके से हलो एब्रीवन मैं रूपी का साइब करती हूं आप सभी का यूटूब चैनल रूपी का मेकप में तो दोस्तों कैसे हैं आप लो उमीद है कि बहुत अच्छे होंगे तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्फू बहुत ज़्यादा दार्क थी अनिवन इसकिंटोन थी डार्क सरकल भी थे लेकिन धीर दीर वह रिमूब मैंने कैसे किया आज इस वीडियो में बताने वाली हो तो यह जो मैं आप लोगों के साथे जेल सेर करने जारी हूं जो आपके साथ मैं क्रीम सेर करने जारी हूं यह बहुत ही अच्छी है और आप इसी इजली बना सकते हैं तबसे पहले बात करते हैं यह किन चीजों में फायदा करने वाली है अगर आपके जाईया आए डार्क सरकल है अनिवन इसकिंटोन है आपकी एस बढ़ रहे ही रिंकल्स आना स्टार्ट हो गया है तो जी हाँ आप अ हैं तो चलिए आज हम देखते हैं कि यह क्रीब हम कैसे बनाते हैं अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो प्लीज आप लोग उस रिक्वेर्ट से चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लिए वेल आकन जरूर प्रेस करना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालगो तो उसका न तो इसमें मैंने एलो वेरर जल निकाल लिया और दूसरी चीज हमारे पास होनी चाहिए विटामिन ए की कैपसूल हमारे बालों के लिए और फेस के लिए बहुत अच्छी होती है आपको कहीं भी लोकल मार्केट में मिल जाएगी मेरेकल स्टोर पे तो इसकी एक कैपसूल ल अगर आप ज्यादा बना के रखना चाहते हैं तो दो कैपसूल का यूज कर सकते हैं कि बाद इसमें हम एड़ करेंगे गुलाब जल दो इस प्रे मैंने किया है गुलाब जल का यह है मारे पास हर्बल का गुलाब जल आपके पास कुछ कोई सा भी ओ गुलाब री का हो या कोई सा भी गुलाब जल हो ले सकते हैं तो इसमें दो इस प्रे कर लिया है मैंने तो अभी मैंने यूज किया है फिर से एक बर बता विटामिन E की कैफसूल और गुलाब जल अब चौती सीज हम इसमें यूज करेंगे गलिसरीन या नारियल का तेल आपके पास जो भी हो वो ले सकते हैं यह मैं तो इसमें में दो अबऑन गलिसरीन की एड करूँगे क्योंकि अभी गर्मी होने लगी अगальная आप यह थंडी में बना रहे हैं तो को बहुत है अच्छा से मिक्स करना आपको बिलकुल Ee टाकि ये सारी चीज़े एक दूसरे में अच्छे से मिल जाय W और यह देख सकते हैं यह इतना मिक्स करना है कि इसमें एक जल टाइप का बन जाए अभी आप देख सकते हैं यह पूरी बोटल भरी हुई है बट इसे मैं ऐसे कर रही हूं अभी बिल्कुल नहीं गिर रही मतलब यह अच्छे से मिक्स हो गई थोड़ी देर बाद यह और भी हो जाएगी बट अभी इतनी मिक्स करने से यह थीक हो चुकी है कि मैं ऐसे भी कर रही हूं तो नहीं गिर रही है और आप देख सकते हैं बिल्कुल भरी हुई है यह तो अब हम देखते हैं इसे हमें यूज को ऐसा करना यह एक में कंटीनर बना के राक लेती हूं और यह मेर बहुत ही अच्छा और आपकी स्कीन के लिए बहुत अच्छा होता है तो चली अब देख लेते हैं इसे हमें अपलाई कैसे करना यह धीरे-दीरे थीन होती चली जायेगी अभी तीन जाएगी बहुत जल्दी और अगर आपके पास टाइम नहीं है इसकीन केर करने का अपने अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा आप सिर्फ मैं बोलनी इतनी कंटेनर बना ले और सिर्फ इतना यूज करने के बाद वो रिजल्ट आप देखेंगे जो मैं खुद बता रही हूं क्योंकि मेरी स्किन पहले बहुत ज्यादा अनीवन थी और अभी आप देख सकत और हलके हलके हाथों से हमें वन मिनिट के लिए इसे मसाज करना है इतना चाप को फीलोगा इतना फ्रेस फीलोगा इसकी जो खुसबू है रोज वाटर की गुलाब जल्की और इलो वेरा की इतनी अच्छी खुसबू है तो इस तरीके से मसाज करने के बाद एक मिनिट का के मसाज के बाद आपको इसको आप अपना चाहिए और आप अपना चाहिए और आप अपना मेकप रिमूब करें जिए फेस को अच्छे वास की जिए उसके बाद इसे अपलाई करके सो जाए और सुबह खुद आप देखेंगे रिजल्ट मैं बोल रही इतनी कंटीनर अगर आप बना लिया और खुद से आप यूज कर रहे हैं खुद से आप रिजल्ट देखेंगे बहुत ही अच्छी आपकी स्कीन होती चली जाएगी तो ऐसी वीडियो के लिए प्लीज आप लोगों से रिक्वेसे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करने के साथ में बेल आइकन जरूर प्र